वालेकुम, welcome back to my channel. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। तो आज का व्लॉग हम लोग बाहर से शुरू कर रहे हैं। मैं अभी हुसनैन को बाहर लेके आई थी और अभी हम ये वाली गेम प्ले कर रहे हैं। मतलब ये इस तरह की होती हैं पॉकेट सी, और हम लोगों ने इस साइड पे खड़े होना है, ये देखिए इस साइड पे, और दूसरी साइड पे हम लोगों ने इसको फेंकना है होल के अंदर। मतलब ये गेम मैं ज़्यादा तो नहीं खेलती, लेकिन अभी मैं आप लोगों को <coughs> आ, मतलब होल के अंदर जानी चाहिए ना, ये तो बिल्कुल नहीं गई क्योंकि एक हाथ में मैंने कैमरा पकड़ा हुआ है। तो बस मैं हुसनैन के साथ यही खेल रही थी, इसको बाहर लेके आई हुई थी, तो मैंने सोचा चलो यहीं से आज का व्लॉग शुरू करते हैं हम लोग। तो हुसनैन अस्सलाम वालेकुम करो, अस्सलाम वालेकुम, गुड जॉब। हाँ तो बस जी बहुत ही अच्छा वेदर हो रहा है। हालांकि इस टाइम ना यहाँ पे काफ़ी गर्मी होती है, लेकिन आज ठंडी ठंडी हवा चल रही है, बादल आए हुए हैं। तो मैंने सोचा पहले हुसनैन को बाहर घुमा लाती हूँ, फिर जाके मैंने किचन क्लीन करना है। और आज मौसम इस तरह का है तो हस्बैंड की फरमाइश आ गई है कि चिकन बिरयानी खानी है, तो फिर हम चिकन बिरयानी बनाएंगे। तो उसकी रेसिपी भी मैं आप लोगों को देने वाली हूँ, Boneless Chicken Dum Biryani की। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा।
जी यहाँ पे मैं हुसनैन को बाहर तो घुमाने ले आती हूँ, लेकिन जब अंदर जाने का टाइम होता है ना तो ये बड़ा स्ट्रगलिंग पीरियड मेरे साथ होता है। ये सही बच्चों की तरह, जिस तरह पाकिस्तानी बच्चे नहीं होते, माएँ कोई चीज़ नहीं लेके देती, वो तो गली में रोना मचा लेते हैं, बिल्कुल वैसे ही करता है कि मैंने कोई नहीं जाना अंदर। एवरी टाइम जब भी इसने जाना होता है तो ये रो के ही अंदर जाता है। तो बस यहाँ पे मैं सारी पॉकेट इकट्ठी कर रही थी क्योंकि मेरे हस्बैंड के आने का टाइम होने वाला था और मैंने डिनर भी रेडी करना था। जब अचानक से ऐसे फरमाइश आ जाए ना तो फिर काम बड़ा ज़्यादा ज़्यादा सा लगता है। एक बंदे ने प्री प्लान किया होता है कि मैंने ये पकाना है, लेकिन जब अचानक से फ़ोन आ जाए हस्बैंड का कि ये बना लो, तो फिर मुझे भी ज़्यादा काम लग रहा था। तो इसलिए बस मैंने हुसनैन को थोड़ा सा टाइम बाहर घुमाया और अभी बस मैं इसको मनाऊंगी कि चलो अंदर चलते हैं। ये जगह वैसे मुझे बड़ी पसंद है कि एक तो हमारे जो अपार्टमेंट है उनके फ्रंट में है, तो इस वजह से यानी कि जब भी फ्री होती हूँ थोड़े से टाइम के लिए भी तो मैं हुसनैन को बाहर ले आती हूँ और मुझे बड़ा अच्छा फ़ील होता है। और यहाँ पे रश भी नहीं होता, बहुत कम लोग आके यहाँ पे बैठते हैं। यहाँ पे हुसनैन बिल्कुल जाने का नाम नहीं ले रहा था, तो अचानक से जो हमारी फ्रंट डोर नेबर है ना वो बाहर आ गई, वो कहीं जा रही थी, तो उसके वो देख के हुसनैन ने बागम बाग मचाई और ये बड़ी मुश्किल से लॉन से निकल के ना इधर रोड पे आया है। तो अब मैं इसको आसानी से अंदर ले जाऊंगी। ये मेरी फ्रंट डोर नेबर है डीडी, तो ये किसी स्टोर पे जा रही थी। अगर आपने इसकी वीडियो मेरे साथ देखनी है तो हमने बिरयानी का और चाय का रिव्यू किया हुआ है, तो आप वो वीडियोस में ना इसको अच्छे से देख सकते हैं।
तो जी जनाब, हम अंदर आ चुके हैं, साथ साथ बिरयानी बनाएंगे, साथ साथ बातें करेंगे। तो सबसे पहले हमने ले लिया है कुकिंग ऑयल। तो यहाँ मैं बहुत अच्छे से आप लोगों को बिरयानी की रेसिपी दूंगी ताकि अगर आप पहली दफ़ा भी बना रहे हो ना तो परफेक्ट बिरयानी बने। तो जी आधा कप ऑयल डाल के हमने इसमें दो मीडियम कटी हुई प्याज शामिल कर दी हैं और उसको थोड़ा सा ब्राउन कर लिया है कि ताकि ना नरम से हो जाए प्याज। और अब हमने इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल दिया है एक खाने का चम्मच। इसकी थोड़ी सी बुनाई करने के बाद हम इसमें गरम मसाले शामिल करेंगे, जिसमें मैंने एक सिनेमन स्टिक ली है, थोड़ी सी लौंग ली है, थोड़ी सी काली मिर्ची ली है, एक बे लीफ लिया है, एक चाय का चम्मच ज़ीरा लिया है और दो बड़ी इलायची ली हैं। और हमने इसको ना अदरक लहसुन के साथ ही एक से दो मिनट अच्छे से भून लेना है। इससे ना बहुत अच्छी खुशबू आ जाती है मसालों की और बड़ा मज़े का टेस्ट भी आता है। ये देखिए जी, ज़्यादा नहीं भूनना, नहीं तो मसाले जल जाएंगे और जले की स्मेल आएगी। बस आपने एक से दो मिनट इसको भून लिया है। तो अब हमने इसमें दो बड़े साइज़ की कटी हुई टमाटर शामिल कर देनी है और साथ में मैं सब्ज़ मिर्चें ज़्यादा यूज़ कर रही हूँ, आधी मैं अभी डाल रही हूँ, आधी बाद में डालूँगी। यहाँ पे मैं लाल मिर्चें नहीं यूज़ करूँगी, सब्ज़ मिर्चों से ही हम बिरयानी बनाएंगे और साथ बिरयानी मसाला ऐड करेंगे। तो ये जी इसकी अच्छे से बुनाई करने के बाद हमने मीडियम फ्लेम कर लेना है, यानी कि बहुत तेज़ ना हो, और इसको कवर कर देना है ताकि जो हमारे टमाटर हैं वो भी अच्छे से गल जाएं और प्याज में जो थोड़ी बहुत कसर रह गई है ना वो भी अच्छे से हो जाए। तो इसको बिल्कुल हमने मीडियम और लो के फ्लेम के दरमियान कर दिया हुआ है, आप देख सकते हो। और दूसरी तरफ मैंने चावल बॉयल होने के लिए पानी रख दिया है, उसमें मैंने नमक डाला है और थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है ताकि हमारे चावल आपस में जुड़े ना। मैं अक्सर इसमें ज़ीरा और गरम मसाले डालती हूँ, लेकिन आज मैं नहीं डाल रही क्योंकि हुसनैन ने बिरयानी खानी है तो इस वजह से बहुत ज़्यादा मसाले हो जाएंगे। तो जी जब पानी बॉयल होने लग गया था तो हमने इसमें अपने भीगे हुए चावल शामिल कर दिए हैं और चावल एक साइड पे बॉयल हो रहे हैं और दूसरी साइड पे हमारे जो टमाटर हैं वो अच्छे से गल चुके हैं। तो अब हमने इसमें अपनी कटी हुई चिकन शामिल कर दी है। ये चिकन आधा किलो है और चावल के मैंने दो ग्लास लिए हैं। तो यहाँ पे हमने ना इसको वाइट कर लिया है। तो अब हम इसमें मसाले डालेंगे। इसमें यहाँ पे मैंने एक खाने का चम्मच नमक लिया था और दो खाने के चम्मच हमने बिरयानी मसाला लिया था, थोड़ी सी मेथी ली थी और हमने यहाँ पे दादड़ की हुई लाल मिर्चें शामिल की हैं, लाल मिर्च का पाउडर शामिल नहीं किया। और साथ में हमने लीमू का रस शामिल कर दिया है। और अब हमने जो बची हुई हमारी सब्ज़ मिर्चें हैं ना वो शामिल कर देनी है और इसकी अच्छे से बुनाई करनी है। और बिल्कुल हमने फिर ना फ्लेम को लो कर देना है और फिर हमने इसको कवर करके पकाना है। कोई एक्स्ट्रा पानी नहीं हमने बोनलेस चिकन में शामिल करना। ये देखिए बिल्कुल मैंने लो कर दिया हुआ है और अब हमने इसको कवर करके पका लेना है। और दूसरी तरफ मेरे चावल बॉयल हो गए थे, वो मैंने ड्रेन करके साइड पे रख दिए हैं। और अभी मैं बना रही हूँ वेजिटेबल वाला रायता। ये बहुत मज़े का लगता है बिरयानी के साथ।
तो इसके लिए मैंने दो जो छोटे साइज़ के हमारे खीरे हैं वो लिए हैं। ये बहुत सॉफ्ट खीरे हैं, इसलिए मैं इसका छिलका नहीं उतार रही। और साथ हम एक शिमला मिर्च लेंगे और साथ में टमाटर लेंगे और थोड़ा सा प्याज शामिल करेंगे। और साथ साथ अपना चिकन देखते जा रहे हैं कि कहीं साथ ना लग जाए। हालांकि मैंने बहुत लो फ्लेम किया है और पानी भी जो हमारी चिकन थी उसने छोड़ दिया था और उसी पानी में वो पंद्रह से अठारह मिनट में बहुत अच्छे से हमारी जो बोनलेस चिकन है, यानी हड्डी के बगैर वाला चिकन, बहुत अच्छे से गल जाएगा। और साथ साथ मैं रायता भी बना रही थी और साथ साथ किचन भी क्लीन कर रही थी क्योंकि टाइम मेरे पास कम था और क्योंकि आठ बजे मेरे हस्बैंड आ जा मतलब निकलते हैं और साढ़े आठ आने आ जाना था उन्होंने। तो जी ये बहुत चटपट बिरयानी बन जाती है, बिल्कुल आपको तीस मिनट लगेंगे और आपकी बहुत मज़ेदार सी बिरयानी रेडी हो जाएगी। और यकीन मानिए आपके सारे घर वालों को ये बिरयानी पसंद आएगी अगर आप रेसिपी को एज़ इट इज़ फॉलो करेंगे। कोई इसमें साइंस नहीं हमने लगाई, नौ जो हमारी नॉर्मल सी रेसिपी है उसमें मसाले डाले हैं, चिकन डाली है। ज़्यादा जो अक्सर बिरयानी बनाते हुए लोग मिस्टेक करते हैं ना, वो ये करते हैं कि राइस को ज़्यादा बॉईल कर लेते हैं, जिसकी वजह से ना वो बड़ी जुड़ी जुड़ी सी बिरयानी लगती है। तो हमने एटी से नाइन्टी परसेंट तक चावलों को बॉईल किया है और ज़्यादा नहीं किया। और हमने इसको दम पे भी ज़्यादा से ज़्यादा दस से बारह मिनट रखना है। अक्सर जब दम पे भी ज़्यादा लगा देना तो चावल ज़्यादा गल जाते हैं। तो यहाँ पे मैंने दही में धनिया पुदीने की चटनी डाल दी थी और सारी जो सब्ज़ियाँ कट की हुई थी वो शामिल कर दी हैं। तो ये वाला जो सब्ज़ियों वाला रायता है ना, बड़ा मज़े का लगता है बिरयानी के साथ और हेल्दी भी है। तो जी हमारा रायता भी रेडी हो गया था। और इधर ये देखिए जी, यहाँ पे तकरीबन इसको ना पकते हुए पंद्रह मिनट हो गए थे लो फ्लेम पे। और यहाँ पे मैंने चेक किया था चिकन बिल्कुल अच्छे से गल चुकी है। ये देखिए बहुत नरम चिकन है, सॉफ्ट चिकन है। अगर हम इसमें पानी डाल के हाई फ्लेम पे पकाते हैं ना, तो जो हमारा बोनलेस चिकन यानी कि चिकन ब्रेस्ट के पीसीस होते हैं तो वो चू करने में प्रॉब्लम होती है। तो आप इसको लो फ्लेम पे पकाया करें इसके पान अपने ही पानी में, तो ये ज़्यादा मज़े की बनती है। तो अभी मैं उसी पैन में बिरयानी को दम लगाऊंगी। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं चावलों की लेयर लगाऊंगी, फिर चिकन की। इस तरह हम दो लेयर लगा के तो बिरयानी में दम लगा देंगे और इसमें अपनी पसंद का ज़रदा कलर डाल देंगे। तो ये बिरयानी तकरीबन थर्टी मिनट से भी कम टाइम में बिल्कुल रेडी हो जाएगी। ये सबसे आसान डिनर है और सबसे मज़े का लगता है। और ये अभी मैं सब्ज़ मिर्चें डाल रही हूँ। अगर आप लोग नहीं खाते तो आप नहीं ना शामिल करें, मतलब ज़्यादा मिर्चें। और दूसरा आप इसमें सब्ज़ धनिया और पुदीना शामिल कर सकते हैं दम के दौरान। तो मेरे पास नहीं था तो वो मैं बिल्कुल नहीं डाल रही। बस हमने इसको दम लगा देना है और अपना टेबल सेट कर लेना है।
तो ये रेसिपी आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। अच्छा, वीडियो के स्टार्ट में आपने मेरी नेबर को देखा था, तो उसके साथ मैंने वीडियोस बनाई हुई हैं, मैं भी आप लोगों ने पहले देखी हों। एक में चिकन बिरयानी और दूसरे में चाय का रिव्यू हो रहा है, तो समोसों और चाय का, तो आप वो लो लाजमी देखिएगा, मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगी। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। तो यहाँ पे मैं साथ साथ टेबल सेट कर रही थी जब तक कि मेरी बिरयानी को दम नहीं आता। उसके बाद मैंने चेंज किया और ये देखिए जी बारह मिनट तक हमने दम लगाया था और यहाँ पे मैंने अभी फ्लेम ऑफ कर दिया है। तो हमने बस अपनी बिरयानी को मिक्स करना है। आप देख सकते हैं राइस बिल्कुल नहीं आपस में जुड़े हुए और कलर भी बहुत मज़े का आया है। और मज़ेदार सी चिकन बोनलेस दम बिरयानी थर्टी मिनट से भी कम टाइम में रेडी हो गई है। तो आप भी ये ट्राई कीजिएगा, मुझे फ़ीडबैक भी दीजिएगा कि आपको किस तरह की लगी है ये बिरयानी, किस तरह की आप लोगों ने बनाई है, बना के भी मुझे फ़ीडबैक दीजिएगा। और इंस्टाग्राम पे भी मुझे फ़ॉलो करें, फेसबुक पे भी फ़ॉलो करें। तो इंस्टाग्राम पे मैं अक्सर स्टोरीज़ डालती रहती हूँ, तो अपनी अपडेट जो डेली लाइफ की होती हैं तो वो देखने के लिए आप इंस्टाग्राम पे भी मुझे फ़ॉलो करें। फेसबुक का पेज है उस पर भी फ़ॉलो करें। ये सारी जो लिंक है ना आपको डिस्क्रिप्शन में भी अबाउट में मिल जाएंगे, चैनल के अबाउट में। अदरवाइज़ आप सेम नाम से इंस्टाग्राम पे Desi with modren touch के नाम से आप जा सकते हो।
और अच्छा, मैं बड़ा सोच के बैठी हुई थी कि ईद के बाद मैंने ना अपनी डाइट वाला काम शुरू करना है, लेकिन एवरी डे कुछ नया इस तरह का पक जाता है कि मैं ना उसको स्टॉप नहीं कर पाती अपने आप को खाने के लिए। और वैसे भी राइस तो मुझे बहुत पसंद है, तो ये तो मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाली। और देखिए ये कब तक चलता है और कब मैं रेडी होती हूँ कि दोबारा से वेट लॉस करूँ, क्योंकि माइंड मतलब बड़ा बंदे को पहले अपने दिमाग पे काम करना पड़ता है कि मैंने कुछ नहीं खाना, और फिर ही बंदा सोच सकता है। तो आने वाली वीडियो में इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। तो यहाँ पे खाना हो गया था और अभी मैं बना रही थी चाय, और चाय के बाद मैंने किचन क्लीन किया था। तो उम्मीद है आज का व्लॉग आप लोगों को पसंद आया होगा और बिरयानी की रेसिपी भी और मज़ेदार सी बिरयानी भी आपने इंजॉय की होगी मेरे साथ। तो इंशाल्लाह नई वीडियो नए व्लॉग में मिलूँगी। और अभी मैं अपनी चाय इंजॉय करती हूँ। अपना और अपनी फैमिली का बहुत सारा ख्याल रखें, मुझे दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफिज़।